हेलो फ्रेंड्स, आज अपन वापस एक नए टॉपिक के साथ आ गए हैं। अपन ने पैथोलॉजी स्टार्ट कर ली थी, काफ़ी कुछ टॉपिक किए थे। आज पैथोलॉजी के अंदर जो जितना मोस्ट इम्पोर्टेंट ये टॉपिक है उतना ही ये थोड़ा टफ भी पड़ता है। तो आज अपन जानेंगे कि Rust की लाइफ साइकिल कैसे होती है, कैसे Rust अपनी जो साइकिल कंप्लीट करता है, और Rust के बारे में जितना कोशिश होगा आज अपन जानने की कोशिश करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं अपना डिस्कशन Rust पे। आपको पता है कि जो wheat rust है वो तीन टाइप की होती है। Black rust, जिसको stem rust भी बोलते हैं, Black rust को stem rust बोलते हैं, Puccinia graminis tritici इसका जो है, ठीक है, साइंटिफिक नेम। Black rust को stem rust बोलते हैं, Puccinia graminis tritici. Orange rust को ब्राउन Rust बोलते हैं, जिसका नाम है Puccinia रिकांटिटा। येलो Rust को बोलते हैं स्ट्रिप Rust, जिसका नाम है Puccinia स्ट्रीफॉर्मिस। तो ये तीन प्रकार की Rust होती है। इसका थोड़ा ध्यान रखना कि ब्राउन Rust और ऑरेंज Rust एक ही है, जिसका नाम है Puccinia रिकांटिटा। और येलो Rust को स्ट्रिप Rust बोलते हैं, ये होती है स्ट्रीफॉर्मिस के रूप में, इसलिए इसका नाम स्ट्रीफॉर्मिस है। जैसे कोई भी Rust अगर आपको सिस्टमेटिक ढंग से दिख जाए, जैसे ये लीफ है तो सिस्टमेटिक ढंग से ऐसे, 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 एकदम एकदम सिस्टमेटिक ढंग से स्ट्रिप की रूप फॉर्म में दिख जाए तो समझ लेना कि वो येलो Rust या स्ट्रिप Rust ही है, जो Puccinia स्ट्रीफॉर्मिस की वजह से हो रही है। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बारे में आज अपन जो है Black rust की जो है जितना कोशिश हो सकता है Black rust को जानने की फुल कोशिश करेंगे। तो आपको पता है कि ये मैक्रोसाइक्लिक है, ठीक है, इसकी वो छोटी मोटी लाइफ साइकिल तो है नहीं। हेट्रोसियस Rust बोलते हैं इसको। इसको हेट्रोसियस Rust क्यों बोलते हैं? क्योंकि इसको दो जो है होस्ट प्लांट की जरूरत पड़ती है, और अल्टरनेट, एक तो होता है अल्टरनेटिव, एक होता है अल्टरनेट। इसको अल्टरनेट होस्ट की जरूरत पड़ती है। अल्टरनेट मतलब एक तो डिफरेंट फैमिली का होना चाहिए, एक जैसे ग्रेमिनी फैमिली का है तो ये बारबेरी अलग फैमिली की, तो अल्टरनेट होस्ट बोलते हैं जिसको दो दो होस्ट की आवश्यकता पड़ती है और अलग अलग फैमिली से बिलोंग करते हो। ठीक है, तो इसको हेट्रोसियस Rust बोलते हैं। इसके अंदर प्रोड्यूस होते हैं पांच प्रकार के स्पोर्स। ठीक है, एक होता है बेसिडियोस्पोर्स, एक होता है स्पर्मेटिया, एक होता है एसियोस्पोर्स, एक होता है Uredospores, एक होता है टीलियोस्पोर्स। तो जानेंगे कि कौन सा Spore कहाँ होता है और इसकी पूरी डिटेल्स जानते हैं आगे। ठीक है, अब ये स्टार्ट है कि जो है वीट के अंदर ये जो Uredospores और टीलियोस्पोर्स, ये दो जो है वीट को इन्फेक्ट करते हैं, ये वीट पे बनते हैं। ठीक है, ये वीट पे ही बनते हैं, ये इस पे नहीं बनते। और बारबेरी पे बनते हैं एसियोस्पोर्स और स्पर्मेटिया। तो अब जानते हैं इसमें क्या सिस्टम आ गया। ठीक है, लाइफ हिस्ट्री कैसे स्टार्ट होती है इसकी कि the first infection produce by the uredospores on the wheat blown from the far of the place where the rust develop earlier as from the hills to the plain India and by the ascospore produce on the barberry. ठीक है, तो ये बोल रहे हैं कि जो Rust होती है वो यहाँ पे हिल्स समझ लो, ये हिमालय बना रहा हूँ मैं, ठीक है, ये हिमालय, ये अपना प्लेन है, तो यहाँ से जो है, यहाँ से Rust जो सबसे पहले आती है वो Uredospores को इन्फेक्शन करती है वीट को, और ये हिल्स से जो आती है यहाँ प्लेन रीजन में आती है, अपना प्लेन रीजन जो है जहाँ पर जो वीट प्रोडक्शन होता है, तो ये हिमालय से जो Rust है ये Rust के स्पोर्स उठ के आते हैं, सबसे बड़ी चीज़ तो ये। ठीक है, अब अपन इस इमेज से इसको जानने की कोशिश करेंगे कि क्या होता है।
ठीक है, इसकी लाइफ साइकिल यहाँ दे रखी है। अब ये देखिए, ये एस्कोस्पोर्स है, ये जो है उड़ के आ रहे हैं कहाँ से, हिल से, ठीक है, हिल से आ रहे हैं। ये यूरिडोस्पोर्स के अंदर मतलब ये कन्वर्ट होते हैं। यूरिडोस्पोर्स के अंदर इतनी कैपेसिटी होती है कि इसके अंदर रिजर्व फूड होता है, इसकी स्ट्रक्चर ही ऐसी होती है कि मतलब ये देखिए इसकी स्ट्रक्चर देख लीजिए आप, ऐसे करके ऐसे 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 ऐसे, ठीक है। तो इसकी स्ट्रक्चर बहुत हार्ड होती है, बाकी इसके कोई अफेक्ट नहीं होता, ठीक है। इसके अंदर फूड रिजर्व इनफ होता है, ठीक है। ये भी देख लो, आपको दिख रही होगी, तो ये जो स्ट्रक्चर दिख रही है आपको इसके अंदर डाइकैरियोटिक है, ठीक है। इसके अंदर दो न्यूक्लियस है, इसके अंदर मतलब टू एन ये, ठीक है। अभी इसके अंदर फ्यूजन नहीं हुआ है, ठीक है। ये ऐसे दिख रहा है आपको मेल फीमेल, इसमें मतलब कैरियोगेमी नहीं हुआ इसमें। अब ये क्या करते हैं कि ये स्पोर्स बहुत मजबूत होते हैं। अब ये स्पोर्स जैसे ही वीट पर आएंगे ये लोकलाइज इन्फेक्शंस करेंगे। लोकलाइज मतलब जैसे इन्फेक्शन मतलब सिस्टमेटिक नहीं करेंगे, जैसे ये लीफ है, ठीक है, तो इस पर मतलब एक जगह ये करेंगे, ठीक है। ये आएंगे, फिर यहाँ पर जो है ये अपना इन्फेक्शन स्टार्ट करेंगे, ये उसके जो है अंदर एंटर करेंगे और इन्फेक्शन स्टार्ट करेंगे यहाँ पर। फिर ये यूरिडोस्पोर्स का फॉर्मेशन स्टार्ट कर देंगे। अब होगा क्या कि यूरिडोस्पोर्स जो बनेगा इसके अंदर क्या है कि जैसे फेवरेबल कंडीशन होगी तो यूरिडोस्पोर्स का फॉर्मेशन होता जाएगा, होता जाएगा, होता जाएगा। मतलब ये कंपाउंड इंटरेस्ट डिजीज़ है जिसके अंदर जो है बार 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 इसका फॉर्मेशन होगा। जितनी बढ़िया कंडीशन होगी जितनी बार बढ़ बढ़ते जाएंगे और ये जो प्लांट को है उसको इन्फेक्ट करते जाएंगे, ठीक है। तो ये देखिए यूरिडोस्पोर्स, ठीक है, re infection wheat through the stomata, stomata के थ्रू ये वापस इन्फेक्शन कर रहे हैं और ये करते जाएंगे, करते जाएंगे, कब तक करते जाएंगे जब तक उनको फेवरेबल कंडीशन मिलती जाएगी। जैसे ही जो है वीट मैच्योरिटी की तरफ जाएगा, जैसे ही वीट मैच्योरिटी की तरफ जाएगा उनको पता चल जाएगा कि अपनी फेवरेबल कंडीशन थोड़ी जा रही है, मामला खराब हो रहा है, तो ये क्या करेंगे, यूरिडोस्पोर्स का फॉर्मेशन कम कर देंगे और टीलियोस्पोर का फॉर्मेशन कर देंगे, ठीक है। ये टीलियोस्पोर का फॉर्मेशन स्टार्ट कर देंगे। लास्ट में एंड ऐसा होगा कि Uredospore का फॉर्मेशन बिल्कुल बंद हो जाएगा और ओनली टीलियोस्पोर का फॉर्मेशन होगा। तो टीलियोस्पोर की स्ट्रक्चर कितनी सुंदर लग रही है, ठीक है। ये स्ट्रक्चर भी ध्यान रखना कि कैसी कैसी दिखने में है। तो ये इसमें टीलियोस्पोर का फॉर्मेशन होगा, फिर टीलियोस्पोर ही बनेंगे। टीलियोस्पोर हो सकता है डोरमेंट स्टेज में वहाँ पर चले जाएँ। फिर इसमें जैसे स्प्रिंग सीजन आएगी इसके अंदर फिर होगा कैरियोगेमी। कैरियोगेमी आपको पता ही है, ठीक है, न्यूक्लियस का फ्यूजन होता है। अब इसके अंदर आपको दिख रहे हैं दो को अलग अलग न्यूक्लियस है, मेल फीमेल के दिख रहे हैं आपको अलग अलग न्यूक्लियस, ठीक है, अलग अलग न्यूक्लियस है। अब कैरियोगेमी होने के बाद में ये एक हो गए, हो गया ना एक, तो ये कैरियोगेमी प्रोसेस होगा। जैसे ही कैरियोगेमी होगा फिर होगा मियोसिस। अब आपको पता है मियोसिस में एक सेल से कितनी सेल बनती है, चार सेल बनती है, ठीक है। अब मियोसिस होगा यहाँ पर, तो यहाँ पर बनेगी चार सेल, ठीक है। तो आप देख रहे हैं यहाँ पर ये प्रोमाइसिलियम है, इसके अंदर चार सेल है, इधर ये देखिए ये चार सेल है, ठीक है। Basidiospores form the different strain. अब इसमें बनेगा बेसिडियोस्पोर का फॉर्मेशन। टीलियोस्पोर्स में जब कैरियोगेमी हो गया, मियोसिस हो गया, प्रोमाइसिलियम के थ्रू जब ये आगे बढ़ेगा तो उसमें बेसिडियोस्पोर का फॉर्मेशन होगा। और बेसिडियोस्पोर्स की जो सबसे बड़ी चीज़ है, वो सबसे बड़ी चीज़ ये है फ्रेंड्स कि ये वीट को कभी इन्फेक्ट नहीं करता, ये बारबेरी को ही करता है। अब इसकी यात्रा वापस स्टार्ट होगी और ये हिल से वापस ये हिल्स की तरफ जाएगा जहाँ पर बारबेरी होगी, ठीक है, हिल्स पे होती बारबेरी, तो वहाँ पर जाएगा ये। वहाँ पर जाकर ये क्या करेगा कि बारबेरी की जो लीफ होगी उस पर वाटर ड्रॉप होगी, उस पर जाके ये वापस जैसे वाटर ड्रॉप पे होगा ये इन्फेक्शन स्टार्ट कर देगा और बारबेरी के अंदर ये पेनिट्रेट करेगा, उसके अंदर इन्फेक्शन स्टार्ट कर देगा। उसके अंदर एक मतलब बहुत सारे Spore आ जाएंगे, एक जगह कर सकते हैं, ठीक है। और बहुत सारे Spore जब एक जगह कर देंगे तो ये बनेंगे पिकनीडिया, ठीक है। ये पिकनीडियम का फॉर्मेशन करेंगे ऐसे, फिर पिकनीडियम के फॉर्मेशन से इसके ऐसे बाहर निकलेंगे, ठीक है। अब ये इनमें क्या करेंगे, ये एक चीज़ आपको पता है कि यहाँ मियोसिस हुआ है, मियोसिस हुआ है तो ये मोनोकैरियोटिक हो गए, ठीक है। इसके अंदर न्यूक्लियस एक ही है, देख लो आप, ठीक है। अब ये मोनोकैरियोटिक हो गए तो इनको वापस डाइकैरियोटिक होना है, फिर ये वापस ऐसे स्ट्रक्चर बनाएंगे, ठीक है। इसके बनेगी रिसेप्टिव हाइफा। इस एक आपने पढ़ा होगा कि जो रिप्रोडक्शन में होता है स्पर्मेटाइजेशन, तो यहाँ पर स्पर्मेटाइजेशन होगा, ये जो बाहर से निकलेंगे ऐसे, ठीक है, ये बाहर रिसेप्टिव हाइफा बोलते हैं इसको, रिसेप्टिव हाइफा। ये क्या करेगी, ऐसे फ्लूइड लाइक शुगरी स्ट्रक्चर्स जैसी ये प्रोड्यूस करती है, तो इंसेक्ट अट्रैक्ट होते हैं और वापस जो है स्पोर्स इसके अंदर जो है मेल जो है पार्ट है, भले ही मेल को या प्लस माइनस इनको ऐसे नाम दे दो, ठीक है। तो ये जाके क्या करेगा, इसको इन्फेक्ट करेगा, मतलब इन्फेक्ट तो क्या करेगा, इन्फेक्ट नहीं बोल सकते इसको, मतलब ये फर्टिलाइजेशन करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा कि एक जो है मेल, ठीक है, मेल क्या करेगा कि माइटोटिक डिवीजन से जो सारी जो जितने भी है नीचे सेल्स उसको डाइकैरियोटिक बना देगा, मोनोकैरियोटिक से डाइकैरियोटिक बना देगा। और डाइकैरियोटिक बनाने से नीचे क्या होगा, एस्कस का फॉर्मेशन होगा, ठीक है, एस्कस बनेगा नीचे। अब एस्कस में क्या होगा कि यहाँ पर तो ऊपर तो मोनोकैरियोटिक थे, ठीक है, अब ये डाइकैरियोटिक बन रहे हैं नीचे, देख रहे हो आप, ठीक है, ये डाइकैरियोटिक है। तो ये एसिम का फॉर्मेशन होगा और ये एसिम का फॉर्मेशन होने के बाद वापस जो है अपनी लाइफ साइकिल रिपीट होगी उसी अंदाज में, वापस ये एस्कोस्पोर्स यूरिडोस्पोर्स में बदलेगा, यूरिडोस्पोर्स से फिर इन्फेक्शन होगा, फिर ये सेकेंडरी इन्फेक्शन होगा। सेकेंडरी इन्फेक्शन आपको पता ही है कि वापस इसमें जो विंड के थ्रू या इंसेक्ट के थ्रू वापस होता है तो इसको बोलते हैं सेकेंडरी इन्फेक्शन, ठीक है। और वापस वो टीलियोस्पोर का फॉर्मेशन होगा, फिर वापस टीलियोस्पोर में कैरियोगेमी होगा, फिर वापस मियोसिस होगा, बेसिडियोस्पोर का फॉर्मेशन होगा, बेसिडियोस्पोर वापस बारबेरी पे आएंगे और ये ऐसा लाइफ साइकिल आप देख रहे हो, ये वीट पे, ठीक है, और ये बारबेरी पे। तो ये अपना जनरल एक जनरल मतलब था, ठीक है। अब देखते हैं और आगे क्या लिखा हुआ है। इसके अंदर भी देखिए यही पिक्चर दे रखी है, ठीक है। आप देख रहे हैं यहाँ पे कि ये रोड यूडोस्पोर्स, ये टीलियोस्पोर्स का फॉर्मेशन हुआ, फिर इसके अंदर कैरियोगेमी हुआ, फिर प्रोमाइसिलियम से इसमें बेसिडियोस्पोर्स बने, फिर ये वापस अल्टरनेट होस्ट जिसको बारबेरी बोलते हैं वहाँ अफेक्ट किया, ठीक है। ये पिग्निडियम का फॉर्मेशन हुआ, ये नीचे देखिए ये जैसे टू एन हो गया, ये एस्कियम का फॉर्मेशन हो गया एस्कस का, फिर ये वापस लाइफ साइकिल जो है ये यूरोडोस्पोर्स का बता रहा है कि रिपीट होती है, ठीक है। ये देखिए ये सिम्टम है इसके, ठीक है। अब ये क्या लिखा हुआ है कि एस्कोस्पोर यूरोडोस्पोर्स बाई बाई न्यूक्लियर, ठीक है, आपने देख लिया था। और uredospores on the wheat peacefully coexistence, मतलब इसका मतलब ये है कि जो यूरोडोस्पोर्स होता है ना वो किल नहीं करता है वीट को, ठीक है, वो पीसफुली को एग्जिस्टेंस करता है, उसके साथ में शांति के साथ में उसमें इन्फेक्शन करता है, वो उसको मारता नहीं है, ठीक है। अपन बात कर लेते कि जो माइसिलिया होता है वो लोकलाइज इन्फेक्शन करता है, affect only the part of the plant, मतलब सिस्टमेटिक ढंग से उसके अंदर सिस्टमेटिक इन्फेक्शन नहीं करता। Uredospores appear rust pustules, hence the name is red rust, ठीक है। इसके पोस्टूल के साथ इसकी फोटो बताऊंगा आपको, रुको एक मिनट।
ये रहा, ठीक है। ये ऐसे, ये बहुत ही जूम करके ली हुई फोटो, ये ऐसे करके इस प्लांट की जो है ऐसे ऐसे करता है, ठीक है। ये देखिए ये ऐसे, ठीक है। इसके बाद में अपन ने सेकेंडरी इन्फेक्शन पढ़ा था, uredospores capable of the immediate germination germination of the wheat leaf, ठीक है। Close with the wheat season close होगा, यूरिडोस्पोर्स टीलियोस्पोर में बदल जाएगा, ठीक है। और ये प्रोमाइसिलियम अपन ने देख लिया था, स्टाल्क होता है, बाई न्यूक्लिएट होता है, स्पिंडल शेप होती है इसकी, डार्क ब्राउन होता है, फिर ये मियोसिस के थ्रू इसमें जाएगा, ठीक है। Basidiospores can infect only the barberry, मैंने कहा था कि ये वीट को नहीं कर सकता। फिर बेसिडियोस्पोर्स पिकनिडियम में बदलेगा, फिर स्पर्मेटिया, फिर स्पर्मेटाइजेशन होगा, फिर डाइकीरियो जो डाइकीरियोटिक होगा इसमें, ठीक है। प्रोमाइसिलियम फिर एसीएम बदलेगा। ये जो यूरिडोस्पोर्स होता है इसकी खासियत क्या होती है, स्टाल्क होता है, ठीक है, थिक वाल होती है इसकी, ओवल शेप होता है इसका, contain enough reserve food sustain them to the during the long dissemination के लिए भी ये इनफ होता है, ठीक है। और ये जो है एक और इसका सिम्टम है। अगर आपको, मैंने क्या कहा था कि अगर आपको अगर एकदम लीफ में ऐसे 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 ऐसे, ऐसे एक ही स्ट्रिप में दिखे तब तो वो होगी येलो Rust, ठीक है। अब ये देखिए कितने बढ़िया सिम्टम दिख रहे हैं, ठीक है। तो ये आज का डिस्कशन इतना ही था, अगर आपको समझ में नहीं आए तो वापस आप देख लेना, आपको समझ में आ जाएगा शायद। Thank you friends, have a nice day.